अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं सुलेमान अहमद और आप देख रहे हैं Soft Technology Tools। तो आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूं iphone का ओपन मेन्यू icloud किस तरीके से हम जो है वो रिमूव कर सकते हैं। और icloud रिमूव करने के लिए हमें जो है वो कोई भी किस्म की प्रॉक्सी की ज़रूरत नहीं है। हम किस तरीके से डायरेक्ट जो है ओपन मेन्यू icloud को रिमूव कर सकते हैं। तो ये अनलॉक टूल की एक नई अपडेट आई थी, वीडियो भी आई थी, तो काफ़ी दोस्तों के मैसेजेस आए हैं कि सर आप काइंडली इस वीडियो को जो है वो हमारे साथ शेयर करें कि ये किस तरीके से काम करता है। तो ये वही वीडियो है, लेकिन इसको थोड़ा बहुत जो है वो मैंने एडिट करके तो मैंने कहा चले मैं आप लोगों के साथ भी शेयर कर देता हूँ। तो बगैर किसी देरी के आए चलते हैं अपने कंप्यूटर की स्क्रीन पर। तो यहाँ पे जो है आप देख सकते हैं यहाँ पे अनलॉक टूल और यहाँ से हम I M E number लेंगे। iphone 8 है अभी फ़िलहाल, तो उसको जो है चेक कर लेते हैं कि उसका फाइंड माई iphone ऑन है या ऑफ है। तो यहाँ पे अगर देखें तो फाइंड माई iphone जो है वो ऑन है। तो अब जो है हम इसको स्क्रीन को ओपन करते हैं और मैं आपको बताता हूँ करना क्या है। इसमें कोई भी प्रॉक्सी नहीं लगानी, कुछ भी नहीं करना। अभी यहाँ पे हम सेटिंग को ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद icloud के अंदर जाएंगे। icloud में जाने के बाद जो है आपने शो ऑल जो है उसके ऊपर क्लिक करना है। शो ऑल पे क्लिक करने के बाद सेम वही मेथड है जो आप गेम सेंटर को ऑन ऑफ करते हैं। इसमें जस्ट गेम सेंटर को आपने ऑन ऑफ करना है और कुछ भी नहीं करना। अगर गेम सेंटर ऑन ऑफ पे आपसे पासवर्ड रिक्वायर करता है तो आपका ओपन मेन्यू जो icloud है वो रिमूव नहीं होगा। तो यहाँ पे ये देखें कि गेम सेंटर जो है वो यहाँ पे ऑन हो जाता है। तो यहाँ पे ये ऑन हो चुका है। अब आपने सिंपल बैक जाना है और वाईफाई को ऑफ कर देना है। इसमें कोई किसी किस्म की प्रॉक्सी लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ती। ऑफ हो चुका है। अब सिंपल आपने क्या करना है, यहाँ से सब कुछ बंद करना है और iTunes को जो है वो आपने ओपन कर लेना है। तो iTunes पे आने के बाद आपने सिंपल फ़ोन पे क्लिक करना है और यहाँ पे देखें दिस पीसी और इनक्रिप्ट लोकल बैकअप पे ऊपर आप क्लिक करें और वो आपसे पासवर्ड रिक्वायर करेगा। कोई भी पासवर्ड रखने है, 1 2 3 4 जैसे भी आपने रखना है। तो अभी यहाँ पे 5 है पासवर्ड जो रखा गया है। तो ये बैकअप लेगा। बैकअप लेने के बाद जो है इसी बैकअप के ऊपर हम जो है फाइंड माई iphone को ऑफ करेंगे। प्रॉक्सी ख़त्म हो गई है। अब अब यहाँ पे चलते हैं हम एप्पल के अंदर। एप्पल में आने के बाद आपने मैनुअल वाले पे क्लिक करना है, ओके करना है, तो वही जो फोल्डर है वो ऑन हो जाएगा, ओपन हो जाएगा। उसमें लास्ट पे आपने जाना है उसी फोल्डर के अंदर। तो यहाँ पे जो पी लिस्ट वाला मेथड है आपने जस्ट उस पर क्लिक करना है और उसको पासवर्ड रिक्वायर करेगा। जो पासवर्ड था 5 वो लगाएंगे और ओके कर देंगे। आपने जो भी पासवर्ड आपने अपना रखा हुआ है आपने वो लगाना है। और ये ऑल iOS वर्जन के ऊपर और ऑल डिवाइसेस के ऊपर सपोर्टेड है। इसमें कोई प्रॉक्सी लगाने की ज़रूरत नहीं है, कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है आपको। तो यहाँ पे जो है वो अभी बैकअप को रीड करेगा। रीड करने के बाद जो है फाइंड माई iphone जो है वो उसको ऑफ कर देगा। तो अभी मैं आपको दिखाता हूँ, ये देखें फाइंड माई iphone जो है वो ऑफ हो चुका है। तो यहाँ पे जो है दोबारा चेक कर लेते हैं। यहाँ से I M E number copy करते हैं और यहाँ पे आने के बाद दोबारा से I M E number डालते हैं और उसको चेक कर लेते हैं।
तो यहाँ पे अगर आप देखें कि हमारा जो है फाइंड my iphone off हो चुका है। अब आप इसको फ्लैश कर सकते हैं और अपना जो है वो यूज़ कर सकते हैं। तो आज की वीडियो के लिए इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।